हाई फ्रेंड्स वेलकम करती हूँ आप सभी का टेक्निकल गवर्मेंट जॉब और अवर इंडिया पर आज की ये वीडियो आप सब के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है आज मैं आपके लिए बिल्कुल फ्रेश रिक्रूट्मेंट लेकर आई हूँ जो की अधार का ड एक्जाम नहीं होगा डारेक्ट ये रिक्रूट्मेंट है पहले भी आती है डारेक्ट रिक्रूट्मेंट अब भी डारेक्ट रिक्रूट्मेंट आई हुई है किस तरह अप्लाई करना है सारा मैं आपको step by step इस वीडियो में क्लियर करूंगी सो बहुत अच्छा मुका आप यह मोगा आप मत जाने देना, बहुत ही अच्छा मोगा आपके पास आ चुका है, किस तरह अप्लाई करना है मैं आपको सारा इस वीडियो में क्लियर करूंगी, आप देख सकते हैं अधारकर की तरह से रिकूट्मेंट है, male and female candidates दोनों अप्लाई कर सकते हैं, इसमें आपका को आती है, हर qualification के हिसाब से अभी भी इसमें vacancies जो है, वो आउट कर दीगी है, हम अपनी official website पे चलते हैं, वहाँ पे चलके मैं आपको बताती हूँ किस तरह अप्लाई करना है, और क्या-क्या इसमें इसमें अप्लाई कर सकता, और important dates क्या-क्या यहां पे बता दीगी है, तो friends आप देख सकते हैं, हम अपनी official website पे आ चुके हैं, बहुत अच्छा मोगा यहां पे आपके पास आ चुके हैं, और apply करना भी आज से start हो चुका है, ठीक है, तो बहुत अच्छा मोगा यहां पे आपके पास आ चुका है, बात करेंगे recruitment की अधारकार की तरफ से, यह recruitment आई है वो भी with official notification PDF, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब केजिए, साथ में bell icon आप देख रहे हैं, इसको जरूर प्रेस करना, इससे आपको free में notification आते रहेंगे, जब भी मैं कोई नहीं जानकर यह आपके लिए लेकर आउगी, और इस recruitment के इलावा आज चार नए notification आगे हैं, बि इसका भी आपको मैंने link के इस video के description में दे दिया है, हमारी official site पर जाकर आप सारी vacancies को चेक कर सकते हैं, और आप स्क्रीन पर भी website देख पा रहे हैं, फिलहाल हम बात करे हैं, अधार कार की तरफ से IOE Direct Recruitment के बारे में किस तरह apply करना है, क्या क्या eligibility बताएगी है, सबसे पहली के बार देखे, कौन-कौन यहां पर apply कर सकता है, यह मैंने आपको starting में ही clear किया था, कि all India से आप apply कर सकते हैं, चाहे male candidates हो, चाहे female candidates हो, ठीक है, important rates की बात करना है, apply करना स्टार्ट हो चुका है, last date apply करने के लिए देखे, इन्होंने mention नहीं कि आपी recruitment यह चल ही रही है, बहु इन्होंने grade based में बता रख है, vacances देखे, जैसे कि मैं आपको बताया है, अलग-अलग out रही है, officer की post है, senior officer की है, assistant officer, accountant, assistant account officer, private secretary के यह vacances out कर दी गई है, उसके बाद बात करेंगे apply किस तरह से करना है, और qualification क्या-क्या बताएगी है, so 10th pass, 12th pass, graduation, post graduation वाले यहां पर apply कर सकते है उसके बाद age limit के बात करेंगे, आपकी age minimum जितनी मर्जी हो, 18, 19, 20, जितनी मर्जी हो, आप apply कर सकते है, 55 साल से ज्यादा आपकी age नहीं होनी चाहिए, क्योंकि 55 साल से उपर इन्होंने relaxation यहां पर mention नहीं किया हुआ, notification में ठीक है, यहां से आपर latest government jobs वो इसके इलावा out की गी और उसी के साथ application form attach किया हुआ, उसको fill करके इनके mention address पे भेज़ देना है, जो लोने address notification में mention कर रखा है, 10th, 12th graduation वाले apply कर सकते हैं, अगर आप इनके eligibility criteria के अंडर आते हो, ठीक है, तो जल्दी apply करना, like करना, वीडियो को, share करना, subscribe, जरूर करना, चैनल को मिलेंगे next वीडियो में नई information के साथ, thank you, thanks for watching,